नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त प्रदीप सिंह। स्वागत है आपका आपके चैनल टेल ऑफ वंडर्स पे। आज फिर मैं आपके लिए लेकर आया हूं एक और नई जर्नी। इस जर्नी में कुछ अलग ही होने वाला है। मैं आपको दिखाऊंगा road trip, Mumbai से लेकर lonavala तक road trip. जो ये पुणे एक्सप्रेस हाईवे है, जो इसका जो रास्ता जाता है ये lonavala में भी जाता है। रास्ते में lonavala तक का रास्ता, वेदर, व्यू आपको कैसा रहेगा वो सब मैं आपको इस वीडियो में कवर करूंगा कि आपको जाते हुए रास्ते में कैसे कैसे व्यू मिलते हैं, वहाँ का मौसम कैसा होता है, वेदर कैसा होता है। और मैं आपको बता दूं कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर देना, ताकि आगे आने वाली वीडियो भी आपको टाइमली मिलती रहे। तो चलो चलते हैं, करते हैं स्टार्ट इस वीडियो को। Please like and subscribe and चलो मैं आपको बताता हूँ कि जो ये रास्ता है ये Mumbai से पनवेल होकर ये जाता है lonavala, और सीधा अगर आप निकल जाओगे तो पुणे निकल जाओगे। रास्ते में तीस पैंतीस किलोमीटर के बाद lonavala आ जाता है। और ये काफ़ी ब्यूटीफुल वे है। यहाँ से आपको काफ़ी बहुत सारी टनल देखने को मिलेंगी। तीन या चार रास्ते में टनल आती हैं। काफ़ी शानदार व्यू आपको मिलेंगे। मानसून के मौसम में तो ये आपको क्या बताऊं मैं, औसम होता है। वो बोलते हैं ना, मौसम सदाबहार होता है। आपको बारिश मिलेगी, क्लाउडी मौसम मिलेगा, बहुत ही शानदार व्यू आपको देखने को मिलेंगे, टनल मिलेंगे, काफ़ी ग्रीनरी मिलेगी। बट कभी भी आओ घूमने आप यहाँ पर तो आपको आना पड़ेगा मानसून के मौसम में। यहाँ पर ज़्यादातर जो बारिश है वो स्टार्ट हो जाती है जून के एंड में स्टार्ट हो जाती है। जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, तीन या चार महीने यहाँ पर ज़बरदस्त बारिश होती है। यहाँ पर लोग काफ़ी ऑल ऑफ इंडिया में हर जगह से लोग यहाँ पर घूमने आते हैं और मानसून के मौसम में यहाँ पर मज़ा है, वरना तो इतना है नहीं। यहाँ पर गर्मी भी होती है, चिपचिपा मौसम होता है। बारिश नहीं होती तो आपको पता ही है कैसा मौसम होता है, चिपचिपा मौसम हो जाता है। बट बारिश के मौसम में तो आपको लगेगा कि आप धरती पर जन्नत है वो जो है वो धरती पे उतर के आ गए, या आप जन्नत में चले गए। मतलब ये दो ही फील हैं जो आपको यहाँ पर आके महसूस होगा। कभी भी आ सकते हो यहाँ पर, सेफ है, आप फैमिली के साथ भी आ सकते हो। अगर आप Mumbai से आते हो तो आप बाय रोड आपको दो या तीन घंटे में आप lonavala पहुँच जाते हो। और जब lonavala जाते हो तो रास्ते में आपको शानदार व्यू मिलेंगे, होटल मिलेंगे, रेस्टोरेंट मिलेंगे, बहुत सारे आप शानदार झरने भी आपको देखने को मिलेंगे। और आप ये अभी वीडियो में हम बाय रोड में आपको दिखा रहा हूँ, ये हम बाय रोड ही हम जा रहे हैं। काफ़ी शानदार रोड हैं, काफ़ी फोर लाइन रोड भी आपको मिलेंगे या व्यू देख सकते हो। जैसे जैसे हम lonavala की तरफ आगे की तरफ बढ़ते जाएंगे ये मौसम बिल्कुल चेंज होता जाएगा। जैसे हमने वीडियो को जब स्टार्ट किया था तो आपने देखा होगा, आप धुंधला धुंधला सा मौसम था, बारिश भी नहीं थी, हल्की हल्की धूप थी। बट अब जैसे जैसे हम lonavala के पास पहुंचेंगे तो मौसम भी चेंज होगा, क्लाउडी मौसम और भी इससे ज़्यादा मौसम चेंज हो जाएगा। यहाँ पर बारिश देख सकते हो, मेरे लेफ्ट में आप देख सकते हो यहाँ पर काफ़ी अभी इतनी बारिश हो नहीं रही। झरने यहाँ पर बहुत ज़्यादा मात्रा में इस रोड पर आपको मिलेंगे। जब सही बहुत ज़्यादा पीक पे होता है ना मानसून, तब यहाँ पर आओगे तो उसका और भी मज़ा है। कभी अगर मैं आगे आया तो उसके लिए मैं अलग वीडियो इसमें बना दूंगा। तो अभी हम जैसे जैसे lonavala की तरफ बढ़ रहे हैं तो मौसम आपको बिल्कुल चेंज होता जाएगा। ये आप जो lonavala है वो जब Mumbai से पनवेल क्रॉस करके जब आते हो तो थोड़ा सा आप धीरे धीरे आप हिल पे जाते जाओगे। lonavala है, उससे पहले आता है khandala, आपने सुना होगा lonavala khandala, तो काफ़ी मूवियों में भी यहाँ पर शूटिंग होती है। तो वेदर तो आपको पता ही है, lonavala में और khandala में तो बहुत सारे फार्म हाउस हैं या वीडियो की या सॉरी फिल्मों की शूटिंग भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा होती है। और टनल भी आपको इस रोड पे बहुत ज़्यादा मिलेंगे, क्योंकि ये टनल क्या होता है कि जो lonavala सिटी है वो एक हिल एरिया पे है, तो कई जगह क्या होता है कि टनल इसलिए है क्योंकि ये पहाड़ों को काट कर बनाए गए हैं। अगर आप कभी lonavala Mumbai से lonavala रोड से जाते हो तो आपको पता भी नहीं चलेगा कि lonavala आप कब पहुंच गए, क्योंकि ऐसे ऐसे रास्ते में व्यू आपको मिलेंगे। जैसे हम नॉर्थ साइड में से बिलोंग करते हैं तो हम हिल एरिया पे मनाली वगैरह घूमने जाते हैं, तो हम वहाँ पर भी देखते हैं कि जब हम हिल एरिया पे जाते हैं तो काफ़ी शानदार व्यू, मज़ा आता है देखने को। तो जैसे हमारे लिए शिमला, कुल्लू मनाली ये चीज़ें हैं, मंसूरी है, नैनीताल है, बट जो Mumbai के लोग हैं उनके लिए lonavala है। अभी ये देख लीजिए, हमें लेफ़्ट में जाना है, फ्लाईओवर से हमें lonavala के लिए हमें लेफ़्ट में जाना है। अगर हम सीधे हाईवे से चले गए फ्लाईओवर से तो हम पुणे हाईवे पे पुणे निकल जाएंगे। तो हमें lonavala पहुंचने के बाद फ्लाईओवर पे सीधे नहीं निकलना है, हमें लेफ़्ट से फ्लाईओवर के नीचे से राइट लेकर हमें lonavala सिटी की तरफ जाना है। वहीं से हम आगे का भी रास्ता हमें मिलेगा, जहां पर हम lonavala lake है, वहाँ पर काफ़ी सारे पॉइंट आपको घूमने को मिलेंगे।
तो ये आपको सीधा, अगर पुणे जाना है तो आप सीधा जा सकते हो, अगर आपको lonavala जाना है तो आप लेफ्ट लेकर आपको फ्लाईओवर के नीचे से राइट लेना पड़ेगा। तो दोस्तों ये आपने देखा, अभी हम धीरे धीरे पहुंच रहे हैं lonavala के करीब और पहले हम जाएंगे lonavala सिटी। यहाँ पर भी मौसम इतना बारिश तो है नहीं, हल्की हल्की क्लाउडी मौसम है, हल्की हल्की मौसम ठंडा है लेकिन बट जो lonavala में जो लेक पर और आप थोड़ा सा हिल पर ऊपर की तरफ जाते हैं तो वहाँ पर जो आपको मौसम मिलता है वो lonavala में अभी तक हमें नहीं मिला है। इस वीडियो में जैसे जैसे वीडियो आगे बढ़ती जाएगी और हम भी आगे पहुँचते जाएंगे तो आपको बारिश भी आगे मिलेगी। सो फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर देना। आपका एक लाइक और सब्सक्राइब से हमें बहुत सारा मोटिवेशन मिलता है और आपके लिए वीडियो हम ऐसे ही बनाते रहेंगे। आपका लाइक और प्यार जो हमें मिलता रहेगा तो वीडियो भी बनता रहेगा। तो दोस्तों अभी हम पहुंच गए हैं ये lonavala सिटी, आप ये देख सकते हो राइट में ये lonavala सिटी है। फ्लाईओवर से जैसे ही हम क्रॉस करते हैं थोड़ा सा दो या तीन किलोमीटर राइट लेकर आते हैं हम, तो हम lonavala पहुंच जाते हैं। सीधे निकल जाते हैं तो हम पुणे पहुंच जाते हैं। तो ये lonavala सिटी हम पहुंच गए हैं। अभी हम lonavala सिटी तो पहुंच गए हैं, बट हमें जो मौसम चाहिए था जिसके लिए हम आए हैं वो अभी तक हमें नहीं मिला है। तो अभी हम पहुंच जाते हैं lonavala lake की तरफ और वहाँ का मौसम और वेदर मैं आपको दिखाता हूँ कैसा है। यहाँ तो इतना खास मौसम है नहीं, बट जिसके लिए हम इस road trip पर आए हैं, साठ सत्तर सौ किलोमीटर जितने भी हम गाड़ी चलाकर जिस मौसम के लिए आए हैं अभी तक वो हमें वो मौसम नहीं मिला है। तो उस मौसम के लिए हमें जाना होगा lonavala lake पर और जो lonavala के ए, कुछ पॉइंट हैं वहाँ पर भी हम जाएंगे। बट इस वीडियो में हम इतना ही कवर करेंगे कि आप Mumbai से lonavala जाते हैं तो कौन कौन से व्यू आपको देखने को मिलते हैं, कैसे road होते हैं, टनल आते हैं। तो फ्रेंड्स फाइनली हम पहुंच गए हैं ये lonavala lake. यहाँ का आप मौसम देख सकते हो। मैंने आपको क्या बताया था कि वहाँ पर मौसम अलग है और आपको वहाँ लेक तक पहुँचोगे और थोड़ा सा ऊपर जाओगे lonavala सिटी से तो वहाँ पर आपको मौसम ज़बरदस्त मिलेगा। यहाँ पर आप देख सकते हो आपको फॉग भी मिलेगा और बारिश भी मिलेगी। और जो यहाँ का मौसम होता है शानदार मौसम होता है, आप फैमिली के साथ आ सकते हो, काफ़ी शानदार व्यू मिलेंगे आपको यहाँ पर। आप दो तीन घंटे यहाँ पर खड़े होकर चिल भी कर सकते हो। आपको खाने पीने के लिए भी यहाँ पर पकोड़े, चाय, कोल्ड ड्रिंक वगैरह भी वो भी चीज़ें आपको अवेलेबल रहती हैं। यहाँ पर जो ये फ्लाईओवर है इसके ऊपर पुलिस ज़्यादातर खड़ा रहने नहीं देती, पार्किंग एरिया नहीं है ये। अगर आपको पार्किंग करनी तो आगे जाके आप पार्क कर सकते हो। अगर आपको एम्बे वैली साइड में या आगे जाना है तो आप इस फ्लाईओवर को क्रॉस करते आगे की तरफ आप भूसी डैम वगैरह जो हैं वो भी आगे ही मिलेंगे आपको। स्नोफॉल सॉरी स्नोफॉल बोल रहा हूँ, जो वाटरफॉल है वो भी आपको आगे ही मिलेंगे। तो काफ़ी शानदार व्यू भी आपको आगे देखने को मिलेंगे। तो ये आप व्यू देख सकते हो। आज की भी इस जो ये वीडियो अभी हमारा बनाने का मोटो इतना ही था कि अगर Mumbai से आप बाई road आते हो lonavala के लिए तो आपको कैसा road होता है, क्या क्या road रास्ते में क्या क्या आता है, फ्लाईओवर आते हैं, वाटरफॉल आते हैं, कितना डिस्टेंस होता है, कितना टाइम लगता है, तो वही हमारा बताने का मोटो था। और इस जो ये मौसम है, इसी मौसम के लिए हम Mumbai से ड्राइव ड्राइव करके lonavala आए हैं। काफ़ी शानदार मौसम है, आप देख सकते हो यहाँ का मौसम, जहाँ से हमने ड्राइविंग स्टार्ट की थी वो मौसम और जो अभी हम lonavala पहुँचे ये मौसम। अभी हम lonavala lake को क्रॉस करके हम पहुँचने वाले हैं भूसी डैम। अभी हम भूसी डैम की तरफ जा रहे हैं। आगे काफ़ी सारे वाटरफॉल भी आएंगे, भूसी डैम आएगा, अम्बे वाली साइड में ये road निकल जाता है। सो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो आपको पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे क्लिक करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हर हर महादेव, वंदे मातरम, जय हिंद।